तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung एक गैलेक्सी का बहुत ही कमाल का फीचर, बहुत ही शानदार फीचर। दोस्तों आपने देखा होगा Samsung ए थर्टी एस या Samsung के कोई, कोई से भी मोबाइल जिसमें वन you I three point one है, उसमें अपडेट आने के बाद आपने देखा होगा जो वॉल्यूम स्लाइडर है वो चेंज हो गया। अगर आप अपने मोबाइल में वॉल्यूम को कम करते हैं या ज़्यादा करते हैं, वॉल्यूम की को प्रेस करते हैं, तो आप देखेंगे जो उसका स्लाइडर है पूरी तरह से चेंज हो चुका है। दोस्तों आज मैं आपको उसी से रिलेटेड अपडेट बताने वाला हूँ। दोस्तों उसको आप, आप और मॉडिफाई कर सकते हैं, मतलब एक उसी वॉल्यूम स्लाइड के लिए भी आप अलग से कोई थीम डिज़ाइन कर सकते हैं और उसको अप्लाई कर सकते हैं। मतलब जैसे आपने देखा हो नॉर्मल आप थीम अप्लाई करते हैं अपने पूरे मोबाइल के लिए, और वैसे ही आप एक सिंगल थीम बना सकते हैं अपने वॉल्यूम स्लाइडर के लिए। दोस्तों उस थीम से उसके अपने हिसाब से उसको कस्टमाइज कर सकते हैं, कैसा कलर चाहिए, कैसा क्या हो, और ये कैसे यूज़ करेंगे और कैसे आप अपनी थीम बना पाएंगे वॉल्यूम स्लाइडर के लिए। दोस्तों तो वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ वॉल्यूम स्लाइड की थीम को कैसे क्रिएट करेंगे या बोल सकते हैं कैसे चेंज करेंगे। आप देखेंगे मैं यहाँ पर वॉल्यूम प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे इसकी पूरी थीम अलग आ रही है, क्योंकि मैंने अलग से डिज़ाइन करके रखी है और अलग से इसका कलर वलर को सेट करके रखा है। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने गैलरी स्टोर पे, आपको एक ऐप डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है थीम पार्क। आपको इसको डाउनलोड करके इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप नीचे देखेंगे आपको इतने सारे लेआउट मिलेंगे। यहाँ पर आपको जाना है, आपको दिख रहा होगा सबसे लास्ट वाले में वॉल्यूम स्लाइडर volume panel पे आपको दिख रहा होगा, volume panel पे जाना है। volume panel के बाद जाने के बाद आपको यहाँ पर ब्लैंक दिखेगा, यहाँ पर आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक कर लेना है। क्रिएट न्यू पे क्लिक करने के बाद बाय डिफॉल्ट आपको ऐसा यहाँ पर ऑप्शन आएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर आपको डॉट डॉट दिख रहे होंगे, ये राउंड बना के दिख रहे होंगे। मतलब कि अगर आपको यहाँ का बैकग्राउंड चेंज करना है तो आपको इस वाले डॉट पे क्लिक करना होगा। यहाँ से आपको सेचुरेशन को ऊपर पूरा फुल कर लेना होगा तो कलर आ जाएंगे। जो सा भी कलर आपको बैकग्राउंड पे लेना है तो आपको उस पर क्लिक करके ओके कर देंगे तो आप देखेंगे ये बैकग्राउंड पे कलर आ गया। अगर आपको नहीं अच्छा लगा तो ये क्रॉस का निशान आ जाएगा, क्रॉस कर लीजिएगा। दोबारा कोई कलर सेट करना हो तो दोबारा से आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। दोबारा कोई कलर सेट करना हो तो दोबारा आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। दोबारा पे जाके आपको जो सा कलर लगाना है, लाइक लाइट कलर लगाना है, येलो बैकग्राउंड लगाना है, तो आप यहाँ से उसको कलर को जो भी आपको लगाना हो उसको चूज़ कर लीजिए। चूज़ करने के बाद आपको यहाँ से मारना है ओके, तो आप देखेंगे ये कलर यहाँ पर बैकग्राउंड का चेंज हो गया है। अब आपको यहाँ पर जो जिससे वॉल्यूम जो फुल होता है उसको चेंज करना है तो आपको ये देख रहे होंगे जो आइकन बना है उस कलर के ऊपर आपको उस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, यहाँ पर जिस कलर में चाहिए आपको उस कलर को ओके कर देना है तो वो उस कलर में आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये आ गया है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो उसके फॉन्ट्स हैं, फॉन्ट्स के कलर चेंज करना है तो आप यहाँ पर उसको फिर वापस सिचुएशन को ऑन करेंगे, जिस कलर में आपको फॉन्ट चाहिए वो लिख लीजिएगा। आप ऊपर देख रहे होंगे वॉल्यूम ग्रीन कलर में आ रहा है जो कि नहीं समझ में आ रहा, तो उसका वापस आप क्रॉप करिए, फिर यहाँ से उसको ऑन करिए। उसके बाद आपको जौन सा कलर चाहिए आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने ये करा है, ये कलर यहाँ पर अपडेट हो गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो ये ग्रीन ग्रीन से जो दिख रहे हैं जो ब्लैंक है उसको भी हटाना है। यहाँ क्लिक करिए, यहाँ पर आप जौन सा कलर डालना चाहें, लाइक लाइट मैरून, लाइक इसको फिर हटाओ, फिर से चेंज करो, ये कलर डाल देते हैं। आप देख रहे हैं अब ये थीम आपकी पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये नीचे आइकन के भी कलर चेंज, नीचे अगर आपको आइकन्स के भी चेंज करना है कलर, तो आप इस पर क्लिक करिएगा, यहाँ से वापस वो ओपन हो जाएगा। जो सा भी आपको कलर रखना हो आइकन का, आपको उस पर क्लिक कर देंगे, वो आइकन चेंज हो जाएगा। और ये ब्लूटूथ के लिए आपको एक अलग से कलर डालना पड़ेगा, तो आप उसका कलर यहाँ से लाइट ब्लूटूथ के लिए ब्लू है तो आप यहाँ से लाइट ब्लू या डार्क ब्लू जो भी आपको डालना हो ये डाल दीजिए। आप देखिएगा पूरी तरह से एडजस्ट हो गया है। अगर आपको बैकग्राउंड का कलर और आप चेंज करना हो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ये हो गया है मतलब विदाउट डार्क थीम के लिए या लाइट थीम के लिए आपको उसको कर लेना ओके। अगर आपको अब डार्क थीम के लिए क्रिएट करना है तो आपको जाना है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये डार्क पैनल खुल जाएगा। अब डार्क पैनल पे आने के बाद आपको उसको भी सेट करना है। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, उस पर क्लिक करेंगे तो ये कलर हाईलाइट हो जाएगा। अगर आपको डार्क में करना है तो आप डार्क में लाइक बैकग्राउंड आपको दोस्तों डार्क कलर के लिए आपको डार्क के लिए जो भी आपको लग रहा हो या फिर बैकग्राउंड या डार्क में आपको जो सा भी कलर करना हो अपने पैनल का थीम का, आपको डार्क के हिसाब से सेट कर लेना है। वही सेम प्रोसेस रहेगी, सारे कलर वही रहेंगे। जैसा जैसा आपको सेट करना हो कलर्स को यहाँ पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि बिल्कुल सेम रहता है कलर्स, मतलब सेट करने की प्रोसेस अलग रहती है, बट जैसे ही आप थीम चेंज करेंगे वो ऑटोमेटिक उसका कलर चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने यहाँ पर ये सेट कर लिया है। अब आपको कर लेना है यहाँ से डन पे। जैसे ही आप यहाँ डन पे क्लिक करेंगे ये आपसे नाम बोलेगा, जो सा भी आप नाम डाल सकते हैं। लाइक मैंने डाल दिया ऐसे Sunny, या सिंपली मैं डाल देता हूँ SA TECH, ये मैंने नाम डाल दिया। नाम डालने के बाद उसको कर लेना है ओके। ओके जैसे ही करेंगे तो ये आपकी थीम क्रिएट हो जाएगी और वह फ्रंट में आ जाएगी। आपको दिखा देता हूँ कैसे। तो ये सेव हो गई है, आपने SA TECH नाम से देखी होगी। आपको यहाँ पर ये सब बता भी देगा popup, the theme has been installed, click to okay apply. तो सिंपली आपको इस पर ओके करके ओके करना है, यहाँ से इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये डेमो दिख रहा होगा, एक तरफ लाइट वर्जन एक तरफ डार्क वर्जन। कैसे, अब आपने इसको अप्लाई कर दिया। अप्लाई करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा, ये अप्लाई हो गई है आपकी थीम। अब अगर आप अपने वॉल्यूम को कम करेंगे तो आप ये देखेंगे अप्लाई हो चुकी है लाइट वाली थीम। अगर आपको डार्क देखना है तो अब इसको मैं कर लेता हूँ डार्क मोड पे, इसको मैं डार्क मोड पे कर लेता हूँ। तो आपको यहाँ दोनों थीम आपको दिख जाएंगी और दोनों वर्क करने लगेंगी। आप अपने हिसाब से उसको और भी अच्छे से उसको कलर कर सकते हैं। या आप देख सकते हैं दोनों के कलर अलग आ रहे हैं, जो आपने डिज़ाइन करे थे सेम वो आपको यहाँ पर दिख जाएगी। दोस्तों बहुत ही अच्छा फीचर है, आप अपने हिसाब से थीम बना सकते हैं वॉल्यूम स्लाइडर के लिए। मुझे बहुत अच्छा लगा, उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा दोस्तों। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों।
और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। और आपको यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम का मैं स्क्रीनशॉट लगा के दिखा रहा हूँ, तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना भी ना भूलें। तो thank you दोस्तों।